स्वागत है आप सबका Live Law की इस खास पेशकश Courts Today Hindi में। मेरा नाम है सैयद आमिर हुसैन और मैं आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताज़ा अपडेट्स दूंगा। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक मिल जाएंगे, तो जरूर जाइए Live Law hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं घटनाओं के एक दिलचस्प मोड़ से। विवादास्पद फिल्म Emergency के सह निर्माताओं ने गुरुवार को बॉम्बे हाईकोर्ट को बताया है कि भाजपा सांसद यानी एमपी कंगना रनावत अभिनीत फिल्म को स्वयं भाजपा के इशारे पर रिलीज होने से रोका जा रहा है। न्यायमूर्ति बर्गेस कोलाबावाला और न्यायमूर्ति फिरदौस पूनीवाला की खंडपीठ को सूचित किया गया कि केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड अपने समग्र हितों की रक्षा के लिए सत्तारूढ़ पार्टी यानी बीजेपी के इशारे पर काम कर रहा है, क्योंकि फिल्म को सिख विरोधी के रूप में देखा जा रहा है। जी स्टूडियोज के लिए बहस करते हुए वरिष्ठ वकील ने प्रस्तुत किया कि CBFC जानबूझकर फिल्म की रिलीज को खींच रहा है, क्योंकि वो चाहता है कि इसे इस साल अक्टूबर में हरियाणा में होने वाले चुनावों के बाद ही रिलीज किया जाए। पीठ ने ये पूछते हुए सेंसर बोर्ड को अंततः 25 सितंबर तक तय करने के लिए कहा कि फिल्म रिलीज होगी कि नहीं। बोर्ड को साहस रखना होगा और ये कहना होगा कि वो फिल्म को रिलीज नहीं होने देगा। अगली बड़ी खबर में भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने गुरुवार 19 सितंबर को भारत के अटॉर्नी जनरल को झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति में देरी के लिए केंद्र के खिलाफ झारखंड राज्य द्वारा दायर अवमानना याचिका के बारे में सूचित किया। एजी ने कहा कि उन्हें याचिका की जानकारी नहीं है। यह आदान प्रदान तब हुआ जब अटॉर्नी जनरल ने न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में एक याचिका का उल्लेख किया जो कल सूचीबद्ध है और इसे स्थगित करने का अनुरोध किया। अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमानी ने संकेत दिया कि उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में लंबित कलीजियम प्रस्तावों पर केंद्र का निर्णय जल्द ही होने की संभावना है। आगे बढ़ते हुए दिल्ली उच्च न्यायालय ने हाल ही में माना है कि केंद्र शासित प्रदेश होने के नाते राष्ट्रीय राजधानी प्रवासियों की है और किसी विशेष श्रेणी को आरक्षण का लाभ देने से इनकार नहीं किया जा सकता है। न्यायमूर्ति सुरेश कुमार कैत और न्यायमूर्ति गिरीश कथपालिया की खंडपीठ ने कहा, यह भी विवाद में नहीं है। दिल्ली का एनसीटी प्रशासन चलाने के अलावा सभी उद्देश्यों के लिए केंद्र शासित प्रदेश है, इसीलिए किसी भी श्रेणी को आरक्षण का लाभ देने से इनकार नहीं किया जा सकता है। अदालत ने केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण यानी सीएटी के आदेश के खिलाफ दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड यानी डीएसएसएसबी द्वारा दायर अपील को खारिज करते हुए ये टिप्पणी की, जिसमें निर्देश दिया गया था कि विष्णु कुमार बदेतिया दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय में स्टाफ नर्स के पद पर नियुक्ति के हकदार थे। वो 2009 में प्रकाशित एक विज्ञापन के अनुसार अनुसूचित जाति के उम्मीदवार हैं। एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम में supreme court ने समायोजित सकल राजस्व यानी एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू या एजीआर बकाया के भुगतान के संबंध में अदालत के 2019 के फैसले के खिलाफ दूरसंचार कंपनियों यानी वोडाफोन आइडिया, भारतीय एयरटेल और टाटा टेली सर्विसेज द्वारा दायर उपचारात्मक याचिकाओं को खारिज कर दिया है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति संजीव खन्ना और न्यायमूर्ति बी आर गवई की पीठ ने फैसला सुनाया, जिसमें कहा गया कि रूपा अशोक हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा में अदालत के फैसले के संदर्भ में उपचारात्मक क्षेत्राधिकार का प्रयोग करने के लिए कोई आधार नहीं बनाया गया है। संक्षेप में दूरसंचार कंपनियों को झटका देते हुए अक्टूबर 2019 में supreme court ने लगभग उनसे बयानबे हजार करोड़ रुपए के समायोजित सकल राजस्व यानी एजीआर की वसूली के लिए केंद्र की याचिका को अनुमति दे दी थी। न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा की अध्यक्षता वाली तीन न्यायाधीशों की पीठ ने दूरसंचार विभाग द्वारा तैयार की गई परिभाषा को बरकरार रखा था। अगली खबर में supreme court ने आज narcotics drugs and psychotropic substances act 1985 के तहत एक मामले में अग्रिम जमानत दिए जाने पर आश्चर्य व्यक्त किया और पश्चिम बंगाल राज्य से आरोपी को दी गई गिरफ्तारी पूर्व जमानत को रद्द करने की मांग करने वाले आवेदन दाखिल करने पर विचार करने को कहा। Justice B R Gavai, justice Arvind Kumar और जस्टिस के वी विश्वनाथन की पीठ ने निर्देश दिया। एनडीपीएस मामले में अग्रिम जमानत देना एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है, इसीलिए हम राज्य को इस पर विचार करने का निर्देश देते हैं कि क्या वो आरोपी को दी गई अग्रिम जमानत को रद्द करने के लिए आवेदन करने का प्रस्ताव रखता है। इस मामले में कथित तौर पर स्कूटी में आरोपी व्यक्ति के कब्जे में नशीले पदार्थ पाए गए थे और उसने अपने बयान में अन्य सह आरोपियों का नाम भी लिया था, जिन्हें अग्रिम जमानत दे दी गई थी। supreme court ने बुधवार 18 सितंबर को लगभग 45 प्रतिशत भाषण और भाषा विकलांगता वाले एक उम्मीदवार को एमबीबीएस पाठ्यक्रम में प्रवेश की अनुमति दे दी, क्योंकि कोर्ट द्वारा गठित एक मेडिकल बोर्ड की राय थी कि वो मेडिकल शिक्षा हासिल कर सकता है। कोर्ट ने निर्देश दिया कि उम्मीदवार को उस सीट पर प्रवेश दिया जाए जिसे पहले खाली रखने का आदेश दिया गया था। Justice B R Gavai, justice Arvind Kumar और जस्टिस के वी विश्वनाथन की पीठ बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ एक चुनौती पर सुनवाई कर रही थी, जिसने एमबीबीएस पाठ्यक्रम में प्रवेश रद्द करने के खिलाफ अंतरिम राहत देने से इनकार कर दिया था। सुनवाई के दौरान न्यायालय ने मौखिक रूप से विकलांग व्यक्तियों के लिए चिकित्सा शिक्षा की अनुमति देने के लिए अधिक संवेदनशील दृष्टिकोण की आवश्यकता पर भी बल दिया।
ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live Law hindi पे आपको हिंदी में सारी ताज़ा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और सिर्फ नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।